कितना Dru-gs अपने साथ रख सकते हैं, कितनी मात्रा में रखेंगे तो पुलिस कुछ नहीं कहेगी, या फिर बिल्कुल भी नहीं रख सकते। दोस्तों, ऐसे बहुत से सवाल अक्सर दिमाग में घूमते रहते हैं, खासकर तब जब पता लगता है कि कोई बड़ी मुर्गी फंस गई जाल में। जैसे अभी हाल में शाहरुख खान का बेटा aryan खान आ गया आर्ट में। खैर, इन सब सवालों के जवाब आज इस वीडियो में मिलने वाले हैं आपको। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। और हाँ दोस्तों, एक ज़रूरी बात, अगर आप हिस्ट्री या फिर टेक्नोलॉजी से और ज़्यादा डिटेल्स में रूबरू होना चाहते हैं तो हमारी website Saral history dot com पर विज़िट ज़रूर करें। वहाँ आपको और भी अधिक डिटेल में जानकारियाँ पढ़ने को मिलेंगी। चलो बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान पिछले कुछ दिनों से लगातार सुर्खियों में हैं। पता नहीं होगा आपको, नहीं पता तो आपको बता दूं कि उन पर क्रूज़ पर रेव पार्टी के दौरान Dru-gs का सेवन करने, रखने, खरीदने, बेचने का आरोप है। हाल में ही नारकोटिक्स ब्यूरो NCB ने उन्हें हिरासत में लिया। ऐसे में जानना होगा कि नारकोटिक्स एक्ट क्या है, कितनी मात्रा में Dru-gs लेना या बेचना मुसीबत बन सकता है। देखिए दोस्तों, नारकोटिक्स Dru-gs साइकोट्रोपिक सब्सटेंस एक्ट 1985 साल 1985 में भारत की संसद में पारित किया गया था। देश में किसी भी नशीले पदार्थ की बिक्री और सेवन की रोकथाम के लिए इसे बनाया गया था। इसमें 1988, 2001 और 2014 में संशोधन भी हो चुके हैं। इस एक्ट के तहत दो तरह के नशीले पदार्थ रखे गए हैं। पहला नारकोटिक यानी नींद लाने वाले Dru-gs जो प्राकृतिक चीज़ों से बनते हैं, जैसे गांजा, अफीम, हेरोइन, कोकेन, मार्फिन आदि। दूसरा है साइकोट्रॉपिक यानी दिमाग पर असर डालने वाली Dru-gs जो केमिकल से बनते हैं, जैसे LSD, MMDA, अल्प्राजोलम। बिना मेडिकल सलाह के इन Dru-gs का अधिक मात्रा में सेवन करना, रखना, खरीदना और बेचना जुर्म है। एनडीपीएस एक्ट की धारा 42 के अंतर्गत जांच अधिकारी को बगैर किसी वारंट या अधिकार पत्र के तलाशी लेने, मादक पदार्थ जब्त करने और गिरफ्तार करने का अधिकार भी प्राप्त है। यानी केवल शक होने पर ही आपको गिरफ्तार किया जा सकता है। वहीं धारा 41 सरकार को नशीली दवा का सेवन करने वाले की पहचान, इलाज और पुनर्वास केंद्र की स्थापना का अधिकार भी देती है। एनडीपीएस एक्ट के तहत 10 से 20 साल की जेल और जुर्माने का प्रावधान है।
यानी अगर आप इनमें से किसी भी ड्रग का सेवन करते या फिर बेचते पकड़े जाते हैं तो आपको कम से कम 10 और अधिक से अधिक 20 साल की सज़ा हो सकती है। नशीली Dru-gs की मात्रा के आधार पर कैद और जुर्माना लगाया जाता है। आपके पास जितना कम ड्रग उतनी कम सज़ा और क्वांटिटी जितनी ज़्यादा तो सज़ा भी उतनी ज़्यादा ही। इस मामले में आरोपी की ज़मानत पुलिस की धाराओं पर निर्भर करती है। पुलिस के क्या धारा आप पर लगाई है उसके आधार पर ही तय होगा कि आपको ज़मानत मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने जाना ड्रग के विषय में। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो रोज़ाना हमारे साथ देखने के लिए saral history यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स।